Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
ना कंप्यूटर ना फाइल, अब Tally data on mobile Biz Analyst के साथ।
GUJRAT चुनाव में पाटीदारों के वोट के खींचतान के बीच कुछ ऐसा हो गया है जो पाटीदारों की राजनीति को कंफ्यूज करेगा। पाटीदारों की कुल देवी उमिया देवी का मंदिर है जूनागढ़ शहर के गाथिला में। उमिया मां को कड़वा पाटीदारों की कुलदेवी माना जाता है। धार्मिक संस्था खोडल धाम के चेयरमैन होने के नाते उमिया माता के मंदिर परिसर से ही NARESH PATEL राजनीतिक लॉन्चिंग की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन रामनवमी के दिन वहां एंट्री हो गई पीएम मोदी की। मंदिर के 14वें स्थापना दिवस समारोह में पीएम मोदी ऑनलाइन शामिल हो गए और पाटीदारों के फायदे के लिए पानी की योजना का ऐलान भी कर दिया।
એક નાનકડો વિચાર મારા મનમાં આવ્યો છે. આમ તો મેં સરકારમાં પણ કહ્યું છે, આઝાદીના અમૃત મહોત્સવ નિમિત્તે દરેક જિલ્લામાં 75, આઝાદીના 75 વર્ષ છે નિમિત્તે 75 અમૃત સરોવર બનાવી શકીએ આપણે. ક્યાંક જૂના હોય એને જરા મોટા કરીએ, ઊંડા કરીએ, સારા કરીએ. એક જિલ્લામાં 75. આપ વિચાર કરો કે આજથી 25 વર્ષ પછી જ્યારે શતાબ્દી મનાતી હશે ને, ત્યારે એ પેઢી જોશે કે ભાઈ 75 વર્ષ થયા ત્યારે અમારા ગામના લોકોએ આ તળાવ બનાવ્યું હતું. અને કોઈ પણ ગામમાં તળાવ હોય એટલે તાકાત જ હોય. PATIDAR પાણીદાર બને ત્યારે જ્યારે પાણી હોય.
उमिया देवी माता का मंदिर प्रबंधन NARESH PATEL की देखरेख में चलता है। स्थापना दिवस समारोह में NARESH PATEL भी आए, लेकिन पीएम मोदी के ऑनलाइन कनेक्ट होने से पहले मां के दर्शन करके चलते बने। मतलब देश के प्रधानमंत्री का कार्यक्रम में बैठना उनको जचा नहीं। NARESH PATEL तो चले गए, लेकिन करीब 20,000 पाटीदारों की भीड़ पीएम मोदी को सुनने के लिए बैठी रही। अब तक NARESH PATEL गैर राजनीतिक व्यक्ति होते थे, अब राजनीतिक बनने वाले हैं। चुनाव से पहले पाटीदारों के सबसे बड़े नेता बनकर उभरे हैं, इसीलिए सारी पार्टियां अपने अपने पाले में उन्हें लाना चाहती हैं। NARESH PATEL को 1200 साल पुराने उमिया माता के मंदिर को भव्य बनवाने का श्रेय दिया जाता है। कहा जाता है कि इसी से NARESH PATEL पाटीदारों में बहुत सम्मानित हुए, लेकिन लगता है कि इस श्रेय का बंटवारा होने वाला है। मंदिर के कार्यक्रम में होने से पहले पीएम मोदी ने अपने ट्विटर हैंडल से लिखा कि सौभाग्य है कि 2008 में मंदिर का उद्घाटन मेरे द्वारा किया गया था। यही बात पीआईबी ने भी प्रेस रिलीज जारी करके लिखी कि मंदिर का उद्घाटन NARENDRA MODI ने साल 2008 में किया था। मतलब पाटीदारों को ये बात याद दिलाने की कोशिश हो रही है कि मंदिर मोदी के कारण बना।
मंदिर ट्रस्ट के सामाजिक कार्यक्रम भी उनकी ही प्रेरणा से चलाए जा रहे हैं। GUJRAT का चुनाव जीतने के लिए PATIDAR वोट सबको चाहिए। 16% वोट और 50 सीटों के किंग मेकर PATIDAR हैं। PATIDAR करीब 3 से 4 दशकों से बीजेपी का साथ दे रहे हैं। अगर NARESH PATEL पाटीदारों का चेहरा बने हुए हैं तो उनके कांग्रेस में जाने से पाटीदारों के वोट में फूट पड़ना तय है। हालांकि NARESH PATEL PATIDAR एकता के नारे लगाते हुए पीएम मोदी के कार्यक्रम से निकले।
અભિનંદન પાઠવું છું અને PATIDAR સમાજ એક થયો છે, આ બધી વધારે મજબૂતાઈથી આગળ વધે અને દરેક સમાજને ઉપયોગી થાય એવી મા ખોડલ અને મા ઉમા પાસે પ્રાર્થના કરું છું.
वैसे एक और तस्वीर देखनी चाहिए जो ये इशारा करती है कि बीजेपी के रडार पर अभी भी NARESH PATEL हैं। 4 अप्रैल को जामनगर में NARESH PATEL पर नोटों की बारिश की गई थी। नोटों की बारिश करने वाले थे GUJRAT बीजेपी के नेता चीमन सापरिया। पीएम मोदी के कार्यक्रम से नदारद रहकर NARESH PATEL ने ये इशारा तो कर दिया है कि फिलहाल बीजेपी के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है। बहुत दिनों से चर्चा तो है कि कांग्रेस में जा रहे हैं, लेकिन कब, कैसे और किस भूमिका में, इसकी कोई साफ तस्वीर अभी तक दिखाई नहीं दे रही है। हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताएं और इसी तरीके की राजनीति और देश विदेश से जुड़ी सभी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए News Tak, क्योंकि यहां हम आपको हर खबर नए तरीके से पेश करने की कोशिश करते हैं।